आप सभी लोगों को नमस्कार। देश में इतनी चीजें चल रही हैं कि आपके ध्यान से चीन शायद उतर गया होगा और इस वजह से भी उतर गया होगा कि एक तो विकास दुबे जैसा जो राक्षस था, जो अब नहीं रहा इस दुनिया में, उसने 3 जुलाई से तो हमारी पूरा का पूरा जो कहें कि देखने की शक्ति है, सोचने की शक्ति है, समझने की शक्ति है, वो सब उधर चली गई। जाना भी चाहिए था, इतना दुर्दांत अपराधी था और उसने इतने जिसको कहते हैं कि जो कर्म किए थे। लेकिन इस सब के बीच में आप चीन को भूल तो नहीं गए हैं? और मैं कह रहा हूं कि आप चीन को नहीं भूल गए हैं तो आपको ये लगेगा कि ये तो सरकार का काम है, सरकार देख रही होगी, सेना सीमा पर खड़ी होगी, हमें क्या करना है। और इसी बीच में एक खबर भी आई कि दोनों देशों ने डिसएंगेजमेंट, यानी धीरे धीरे करके सेनाएं पीछे करने का फैसला लिया है। एक बफर जोन जैसी भी बात आ रही है और चीन की सेनाएं पीछे हट गई हैं, इसकी सैटेलाइट इमेजेस भी आ गई हैं। तो अब क्या हम लोगों को शांति से निश्चिंत होकर बैठ जाना चाहिए? अच्छा, हम भारतीयों का ये मूल स्वभाव है, हम भारतीय जो है ना, मूल रूप से हम इस तरह के स्वभाव वाले नहीं होते, बहुतायत भारतीय कि जो मतलब कुछ हुआ तो एकदम से तैयार हो जाएंगे, लेकिन बहुत मन में रंजिश रख के, बहुत साजिश करके, जिसको कहते हैं ना कि बहुत शातिराना नहीं होता हम लोगों का मन मिजाज। ये हम भारतीयों की अच्छाई है, लेकिन इसको वैसे देखें तो ये बुराई भी है। और यही अच्छाई बुराई का जो असंतुलन है, इसकी वजह से इस चीन ने हिंदी चीनी भाई भाई कह के और उसके बाद भारत की जमीन कब्जा कर ली। इसको समझना होगा ठीक से, क्योंकि अभी जो भारत में चीन के राजदूत हैं सन वीडोंग, उन्होंने कहा है कि India and China should be partners, not rivals. 15 जून को जो गालवान घाटी में भारतीय सैनिकों पर धोखे से हमला किया चीन, चीन के पीएलए के सैनिकों ने, और जिसमें उनको मुंह की खानी पड़ी, और अब वो संख्या 100 के ऊपर बताई जा रही है। कहा जा रहा है कि हेलीकॉप्टर के फेरे पे फेरे लगे, जो अब निकल के आ रहा है, जो चीन के चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के ही पहले के लोग हैं वो अब ये बता रहे हैं। लेकिन देखिए, अब चीन फंसा, और फंसने में भारत और भारतीयों की बड़ी भूमिका रही। जिस तरह से भारत की नरेंद्र मोदी सरकार ने स्टैंड लिया चीन के खिलाफ, जिस तरह से भारतीय सेनाएँ खूंटा गाड़ कर बैठ गईं और चीन की सेनाओं को पीछे जाना पड़ा, जिस तरह से अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत ने जो राजनय से करना था उसमें कोई कसर नहीं छोड़ी, उसका परिणाम यह है कि दुनिया के अलग अलग देश चीन के खिलाफ मन बनाने लगे। बहुत लंबे समय के बाद चीन तिब्बत के निर्वासित प्रधानमंत्री का साक्षात्कार दुनिया भर में चलने लगा। बहुत लंबे समय के बाद जो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के जो बड़े अधिकारी थे, उनके बेटे जियनली यांग, जो अभी अमेरिका में रहते हैं, उनकी बात लोग सुनने लगे। बहुत लंबे समय के बाद दुनिया भर में जो चीन से प्रताड़ित लोग हैं उनको लोग बुलाकर मंचों पर उनकी बात सुन रहे हैं, चीन की असलियत जानना चाह रहे हैं। और बहुत लंबे समय के बाद चीन के जो कहें कि वहाँ की जो कम्युनिस्ट पार्टी है, जो पीपुल्स लिबरेशन आर्मी है, उनको समझ में आ रहा है कि पहली बार किसी से पाला पड़ गया है। और इसीलिए ये बहुत खतरनाक है, क्योंकि ये चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी है। मैं बार बार कहता हूँ एक बार कि चीन के लोगों से हम लोगों की कोई, हमारी कोई दुश्मनी नहीं है, हम नहीं चाहते हैं और हम चाहेंगे भी नहीं कि एक देश के साथ इस तरह से हमारे दुश्मनी वाले संबंध रहे। हम तो पाकिस्तान से भी नहीं चाहते, वो जाहिल मुल्क वो करता है और ये शातिर मुल्क ये करता है। चीन जब किसी से दोस्ती करने लगता है, जब अच्छे संबंध रखता है, उसी दौरान वो अपना आक्रमण करता है। ये वामपंथी विचार की उसकी एक शैली है। जहाँ भी रहते हैं वो लोकतंत्र की आड़ में धीरे धीरे फिर तानाशाही जब स्थापित होती है तो वो फिर देखते हैं कि ये असली वामपंथी। अब जो ये सन विडोंग कह रहे हैं, इन्होंने कहा है कि currently our front line troops are disengaging on the ground in accordance with the consensus by the military corps commander talks. और ये कब हुआ है सब जानते हैं, खबर आप लोगों को पता है कि जब भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल और जो वहाँ के विदेश मंत्री रहे हैं चीन के स्टेट काउंसलर हैं वांग यी, उनके बीच बातचीत के बाद यह हुआ है। लेकिन सवाल यह है कि हमें यह क्या भूल जाना है क्या कि करीब तिरालीस हजार वर्ग किलोमीटर जमीन चीन ने अभी भी कब्जे में कर रखी है।
करीब जो दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं उनका मैन्युफैक्चरिंग बेस वहाँ होने की वजह से भारत की कंपनियों को वहाँ से बहुत कुछ लेना पड़ता है। भारत के उपभोक्ताओं की निर्भरता है। और ये कब खत्म होगी? जब चीन से वो कंपनियाँ बाहर जाएँगी। और चीन से कंपनियाँ कब बाहर जाएँगी? जब भारत जैसा बड़ा बाजार कहेगा कि हम किसी भी हाल में बायकॉट चाइनीज प्रोडक्ट्स को बरकरार रखेंगे। लोग कह रहे थे कि भारत में उनसठ जो चाइनीज ऐप्स हैं वो बैन हो गए, तो क्या हुआ? अमेजॉन ने अपने एम्प्लॉइज को कह दिया है कि टिकटॉक नहीं रखोगे। दुनिया के अलग अलग देशों में ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूरोपीय यूनियन, अमेरिका, ताइवान, वियतनाम तो छोड़ ही दीजिए, वो तो कर ही रहे हैं। वो कह रहे हैं कि बायकॉट चाइनीज प्रोडक्ट से करना पड़ेगा। भारत ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत किया है, वो कह रहे हैं कि ये हमें करना ही पड़ेगा। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो चीन के राजदूत बोल रहे हैं, जब चीन मीठा होता है ना तो डायबिटीज दे जाता है। उसका जो मीठापन है, मिठास है, वो जहरीली है, वो स्वादिष्ट नहीं है। ये भारत के लोगों को समझना पड़ेगा। और जिस तरह से बोल रहे हैं, ये कह रहे हैं, उन्होंने क्या कहा है, What happened at the Galwan Valley has given rise to wrong perceptions on the agreement reached by Prime Minister Narendra Modi and Chinese President Xi Jinping, who plan to take forward their bilateral ties. ये फिर से वही वाला भ्रम फैलाने की कोशिश हो रही है। सरकार राजनयिक तरीके से लड़ेगी, लेकिन हमें ध्यान में रखना है कि चीन की ऐसी की तैसी कौन कर सकता है? हम भारतीय कर सकते हैं। और जब वो कह रहे हैं कि China has all along advocated that peace is of paramount importance, we are neither a war like state nor an assertive country. Bharat के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लद्दाख की नीमू पोस्ट पर जो कहा कि जो एक्सपेंशनिस्ट हैं, जो विस्तारवादी हैं, उनको या तो मुड़ना पड़ा है या झुकना टूटना पड़ा है। दुनिया कह रही कि चीन विस्तारवादी है। ये दुनिया में ये स्वर मजबूत हुआ। वो क्यों मजबूत हुआ? क्योंकि भारत मजबूती से खड़ा हो गया। इसलिए हमें इस भ्रम में नहीं रहना है। और हमने अपने जीवन को जो लक्ष्य रखा है चीन मुक्त करने का, उसमें कमजोरी मत आने दीजिएगा। भ्रम में मत पड़िएगा डिसएंगेजमेंट हो गया, गलवान घाटी में पीछे चली गई, हॉट स्प्रिंग में पीछे चली गई, पीपी 14, 15, 17 सब ठीक हो गया। और अभी भी जो फिंगर्स हैं, अभी फिंगर फोर के ही तो पीछे गई है फाइव तक, एट पे कब जाएँगी?
एट के पहले जाने तक हमें किसी भी हाल में यह नहीं सोचना है कि चीन ने बात मान ली। ठीक है, वो दो तक चले आते थे, जो सैनिक बताते हैं कि वो दो तक चले आते थे, चौकी हमारी दो तीन के बीच में थी, अब चार पांच के बीच में पक्की चौकी बन गई, अब हम उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन ये जो बात है ना, ये बहुत खतरनाक है। ये इतना इस तरह के, वो आगे कह रहे हैं, the right and wrong of what recently happened at Galwan Valley is very clear. China will firmly safeguard its sovereignty, sovereignty and territorial integrity and ensure the peace and tranquility in the border areas. अब आप इसको समझ लीजिए, ये सब क्यों आया है, क्योंकि अभी आ गया कि भारत चीन के साथ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शी जिनपिंग के साथ जो इनफॉर्मल टॉक्स थी, एजेंडा लेस जो मीटिंग्स थी, उसको डिसकंटिन्यू कर सकता है। अगर भारत ने और भारतीय प्रधानमंत्री ने ये कर दिया, देखिए वो डर साफ साफ दिखता है, वो कह रहे हैं कि China and India should build on the understanding that disputes should not become differences, something Modi and Xi agreed upon at their informal summits in Wuhan and Mamallapuram, Mahabalipuram. इसको आप समझिए, चीन के राजदूत जो कह रहे हैं ये उनका डर है। लंबे समय तक उन्होंने अलग-अलग लोकतंत्रों का इस्तेमाल करके उन देशों को गुलाम बनाने की कोशिश की, नेपाल और पाकिस्तान को अपने कब्जे में लेने की कोशिश की, भारत के बाजार में ऐसे घुसे कि, और 5G तो किसी हाल में नहीं घुसने देना चाहिए सरकार को। हुआवेई को किसी भी हाल में, हुआवेई कंपनी का चीफ पीएलए का एक्स कमांडर रहा है, इंजीनियरिंग कोर का डायरेक्टर रहा है, किसी भी हाल में उसको इजाजत नहीं देनी चाहिए। और ये भूल मत जाइएगा, क्योंकि देश में हमारे इतनी समस्याएं हैं, इतनी चीजें बरसों से हमारे राजनीतिक तंत्र ने खड़ा कर दी है कि कहीं जातिवाद, कहीं क्षेत्रवाद, कहीं कुछ, कहीं कुछ, वो चलता रहता है। लेकिन ये मत भूलिएगा, क्योंकि अगर 21वीं शताब्दी में भारत की भूमिका महत्वपूर्ण होनी है तो हमें ये करना पड़ेगा और सरकारों पर भी दबाव बनाना पड़ेगा कि वो ठीक तरीके से नीतियां बनाएं, जिससे हम खड़े तो हो पाए। दुनिया तो तैयार खड़ी है, लेकिन भारत पीछे हट रहा है। Chinese Virus की वजह से बार बार लॉकडाउन हो रहा है, बहुत सी मुश्किलें हो रही हैं, कोई क्लियर कट स्ट्रेटेजी नहीं बता पा रहे हैं। तो इसलिए हम भारतीयों को बहुत सतर्क रहना है और चीनी राजदूत या चीन के जो विदेश मंत्री या चीन के जो भी लोग हैं, उनका जब बयान आ रहा है तो समझ लीजिए कि वो घात लगाने की तैयारी कर रहे हैं बड़े हमले के लिए। इसलिए हमें इस बार सतर्क रहना है, सावधान रहना है और सावधान रहने के साथ साथ अपनी मजबूती भी लगातार करनी है। कैसे धीरे धीरे मेक इन इंडिया बेहतर, क्योंकि पॉलिसी के तौर पर तो मेक इन इंडिया मोदी ने आते ही कर दी थी, लेकिन प्रधानमंत्री जी उसका क्या मिला? सैंतीस से करीब 60 बिलियन डॉलर का ट्रेड डिफिसिट तो हो गया। इसलिए हमें इस बार चूकना नहीं है। जो रविशंकर प्रसाद जी ने कहा कि हमारे अपने क्यों नहीं हो सकते, तो अब वो आपको करना है और सरकारों पर लगातार दबाव बनाना है और हमें खुद को चीन मुक्त जीवन का लक्ष्य निरंतर हासिल करने की ओर बढ़ना है। जब तक ये प्राप्त नहीं हो जाए संपूर्णता से, तब तक ये काम करना है और तभी हम उनको घुटनों पे ला पाएंगे। जिस सोवरेंटी की बात कर रहे हैं, जिस टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की बात कर रहे हैं, तभी वो अपने पीछे जाएंगे, तभी वो ठीक रहेंगे। तिब्बत, हांगकांग, इसकी आवाज जरा जोर से दुनिया को सुनाई दे और सुनाई दे भी रही है। पीओके जहां जहां सीपीईसी है उस पर निरंतर हमला करना है, हर मंच पे पाकिस्तान के लोगों को बताना है कि आपके साथ क्या हो रहा है। ये सब होता रहा तो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के बंधन से चीन की मुक्ति का मार्ग प्रशस्त हो पाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। हांगकांग पे कुछ मैं अभी थोड़ा वहां की खबरों को देख रहा हूं, एक उसका क्रम बन जाए, बिंदु उसके तैयार हो जाए, तो उस पर भी कल आपको एक अच्छी चर्चा करने की कोशिश करूंगा, कुछ जानकारियां देने की कोशिश करूंगा कि हांगकांग में क्या चल रहा है। लेकिन फिलहाल आप लोगों को क्या करना है, चीन की ऐसी की तैसी। तो आप सारे लोग जो इस चर्चा में शामिल हुए उनका बहुत धन्यवाद। और आप लोग अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर सके हैं, नोटिफिकेशन वाली घंटी नहीं दबाई है, तो दोनों काम कर लीजिए, क्योंकि आप मेरे सामाजिक परिवार के सदस्य तो ऐसे ही बन गए जब वीडियो आपने देखा। और अब जब आप ये काम कर लेंगे तो आप मेरे सामाजिक परिवार के पक्के सदस्य बन जाएंगे। और उन सभी लोगों का भी धन्यवाद जिन्होंने मुझे आज आर्थिक सहयोग किया है, जो मंथली भेजते हैं, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन ये शर्त नहीं है, ये बंधन नहीं है। इस चैनल को पूरी तरह से मुफ्त है, ये आराम से आप कभी भी देख सकते हैं, ये कभी भी बंधन होगा भी नहीं। जिसको आर्थिक सहयोग करना है वो ऐसे ही अपनी स्वेच्छा से कर रहे हैं और कर सकते हैं। और आप नहीं भी करेंगे तो आप मेरे सामाजिक परिवार के पक्के सदस्य हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं। इस वीडियो को आगे बढ़ाइए। इन वीडियो को नहीं बढ़ाने की इच्छा है तो आप इन बातों को आगे बढ़ाइए, वो ज्यादा जरूरी है। बहुत बहुत धन्यवाद।